इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कौन से ऐसे स्टॉक है जो हम next week के लिए बाइंग के लिए लेके जा सकते हैं। तो इसमें हमारा जो पहला स्टॉक है वो है अतुल। अभी इसको मैं क्यों लेके जा रहा हूँ, एक बार इसका सेटअप देख लेते हैं। तो आप इस स्टॉक को जब देख रहे हो तो इसमें देखो पहले एक अपसाइड मिली, बाद में इधर किया कंसोलिडेशन। अभी कंसोलिडेशन के बाद आपको फिर से एक अपसाइड देखने को मिली और बाद में अभी ये हाल फिलहाल कंसोलिडेशन कर रहा था। तो देखो ये ट्रायंगल जैसी एक पैटर्न बना के कंसोलिडेशन किया और हाल फिलहाल इसका हो चुका है ब्रेकआउट। सो इसका एक ट्रायंगल ब्रेकआउट हो चुका है, इसलिए हम इसको लेके जा रहे हैं। तो क्या है कि जिसको ब्रेकआउट के ऊपर एंट्री लेनी हो तो ये कैंडल के हाई के ऊपर आप अपनी एंट्री बना सकते हो और अपना स्टॉप लॉस ये लगा सकते हो और टारगेट आप क्या है कि वन जेम टू के लिए जा सकते हो। और जिसको क्या है कि सेफ एंट्री लेनी है वो क्या कीजिए, वेट कीजिए, या तो ये लेवल का ब्रेकआउट हो जाए और बाद में अपर जाके इस पर रिटेस्ट करता है, या तो क्या है कि ये जो रेड लाइन है इस पर अगर रिटेस्ट करता है तब आप इसमें एंट्री ले सकते हो। मतलब आपको वहाँ कोई एक बुलिश कैंडलस्टिक पैटर्न मिलती है ब्रेकआउट के बाद, रिटेस्ट करने के बाद, तब आप इसमें एंट्री ले सकते हो। और जिसको कैंडलस्टिक पैटर्न रीड करनी नहीं आती तो हमने क्या है कि उस पर ऑलरेडी एक वीडियो बना के रखा है जिसमें क्या है कि different different type candlestick pattern हमने समझाई है, तो उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन और आई बटन पे दे दूंगा, तो आप वहां जाके ये देख सकते हो। तो इन सिंपल अगर आप रिटेस्ट पे एंट्री लेते हो और अगर आपके लेवल पे क्या है कि कोई अच्छी बुलिश कैंडलस्टिक पैटर्न मिलती है तभी आप एंट्री ले सकते हो। तो जो हमारा अतुल है इसको हम इसीलिए लेके जा रहे हैं क्योंकि इसमें क्या है कि एक ट्रायंगल का ब्रेकआउट देखने को मिला है। अभी हम इसके बाद का जो हमारा स्टॉक है वो देख लेते हैं। इसके बाद का जो हमारा स्टॉक है वो है सीडीएसएल। अभी सीडीएसएल को मैं क्यों लेके जा रहा हूँ एक बार वो देख लेते हैं। तो आप इसमें देखिए एक मिली अपसेट, अपसेट के बाद कंसोलिडेशन, फिर से आपको मिली अपसेट और फिर से अभी ये कर रहा है कंसोलिडेशन। अभी कंसोलिडेशन कर रहा है तो आप इसमें क्या कर सकते हैं, इसका इधर क्या है कि ब्रेकआउट के पॉइंट के ऊपर है। अगर क्या है कि मंडे ये प्रॉपर ब्रेकआउट दे देता है तो आप इसमें एंट्री ले सकते हो और अपना स्टॉप लॉस यहाँ लगा सकते हो, जो नियर अबाउट आई थिंक पाँच सौ पाँच के आसपास आ रहा है। मतलब 505 का आप स्टॉप लॉस लेके अगर इसका ब्रेकआउट हो जाता है तो आगे बढ़ सकते हो। और ये स्टॉक क्या है कि नॉर्मली अच्छा स्टॉक है तो आप इसको लॉन्ग टर्म के लिए भी लेके जा सकते हो और टारगेट आप वन जेम टू और वन जेम थ्री के लिए जा सकते हो। तो जो हमारा दूसरा स्टॉक है सीडीएसएल, वो नॉर्मली हम क्या है कि एक रेंज में फंसा हुआ है और एक ट्रायंगल जैसी पैटर्न बना दी है, इसीलिए हम इसको लेके जा रहे हैं। अगर इसका प्रॉपर ब्रेकआउट हुआ तभी आप इसमें एंट्री लेंगे। लो रिस्क एंट्री लेनी है तो सिंपल सी बात है, इसको रिटेस्ट के लिए आने दीजिए और उसके बाद ही एंट्री लीजिए। अभी इसके बाद का जो हमारा स्टॉक है वो देख लेते हैं। इसके बाद का जो हमारा स्टॉक है वो है आपका एक्साइड इंडस्ट्री। अभी एक्साइड को मैं क्यों लेके जा रहा हूँ तो इसमें भी एक बार सेटअप देख लेते। तो इसमें जो क्या है कि 208 या 209 का जो लेवल है वो परफेक्ट एक क्या था, रजिस्टेंस था। अभी ये रजिस्टेंस क्या था, देख एक बार देख लेते सो आइडिया आ जाएगा। तो देखो एक बार इधर रजिस्टेंस लिया, एक बार इधर रजिस्टेंस लिया, ब्रेकआउट से पहले भी ये रजिस्टेंस लेके नीचे गया और इधर कर दिया इसने ब्रेकआउट। अभी ब्रेकआउट हो चुका है तो आप देखिए नीचे आ रहा है। तो अगर हमें क्या है कि ब्रेकआउट एंड रिटेस्ट वाला सेटअप मिलता है तभी हम इसमें एंट्री लेंगे।
मतलब ब्रेकआउट एंड रिटेस्ट वाला मतलब ये जो 208 और 209 का लेवल है वहाँ आपको कोई proper bullish candlestick pattern one day के ऊपर मिलती है तभी हम इसमें एंट्री लेंगे, वो हमारी लो रिस्क एंट्री हो जाएगी। तो इसमें क्या है कि आप छोटा सा स्टॉप लॉस लेके एक बड़े टारगेट के लिए जा सकते हो। तो एक्साइड इंडस्ट्री आप इसको अपनी वॉच लिस्ट में बना के रखो। अगर 208 या 209 के लेवल के आसपास आपको कोई बुलिश पैटर्न मिलते हैं, बुलिश कैंडलस्टिक पैटर्न मिलते हैं, तभी आप इसमें एंट्री लीजिए और जो कैंडलस्टिक पैटर्न का लो है वो अपना स्टॉप लॉस बना के रखे। अभी इसके बाद का जो हमारा स्टॉक है वो देख लेते हैं। इसके बाद का जो हमारा स्टॉक है वो है पीएल। अभी पीएल को मैं क्यों लेके जा रहा हूँ, तो इसमें भी आप देखिए जो आपका 1650 का लेवल था वो एक क्या है कि रेजिस्टेंस की तरह बिहेव कर रहा था। आप इसमें देखिए एक बार रेजिस्टेंस, दो बार रेजिस्टेंस, तीसरी बार रेजिस्टेंस और अभी इसने कर दिया ब्रेकआउट। अभी मैं क्या है कि ब्रेकआउट के लिए इसीलिए सजेस्ट नहीं किया क्योंकि आप इसमें देखिए ये कंटिन्यूसली अप आ रहा है। अगर आप यहाँ एंट्री लोगे तो आप इसमें स्टॉप लॉस कहाँ लगाओगे, समझ गए। सो स्टॉप लॉस यहाँ लगाने से बेटर है कि आप इसमें वेट कीजिए। अभी ऊपर चला गया है तो जाने दो, अगर ये इन फ्यूचर नीचे आता है और हमारे लेवल के आसपास कोई बुलिश कैंडलस्टिक पैटर्न बनाता है तभी हमें इसमें एंट्री लेनी है। मतलब जो 1650 का लेवल है उसके आसपास आपको कोई बुलिश कैंडलस्टिक पैटर्न देखने को मिलती है तो आप इसमें क्या है कि आगे के लिए जा सकते हो और स्टॉप लॉस अपना जो कैंडलस्टिक पैटर्न है उसका लो लगाओ, मतलब छोटा सा स्टॉप लॉस और बड़े टारगेट के लिए हम जा सकते हैं। तो PL normally breakout and retest के लिए आप इसमें एंट्री ले सकते हो, लेकिन आपको इसमें वेट करना पड़ेगा और हमारे लेवल पे मिले तभी हम इसमें एंट्री लेंगे। अभी इसके बाद का जो हमारा स्टॉक है वो देख लेते हैं। इसके बाद का जो हमारा स्टॉक है वो है रामको सीमेंट। इसमें भी सेम ब्रेकआउट एंड रिटेस्ट वाला सेटअप बना है, इसलिए मैं इसको लेके जा रहा हूँ। एक बार सेटअप देख लेते तो आप इसमें देखिए एक बार इधर रजिस्टेंस लिया, एक बार इधर रजिस्टेंस, वही लेवल पे रजिस्टेंस और अभी कर दिया है ब्रेकआउट। अभी ब्रेकआउट कर दिया तो हमें पता है कि ये स्टॉक बुलिश हो चुका है और ये ऑल टाइम हाई था इसका। तो अभी हमें नॉर्मली पता तो हो चुका है कि ऑल टाइम हाई ब्रेकआउट हो गया है तो बुलिशनेस आ सकती है इसमें। तो अभी हम क्या करेंगे, इसका वेट करेंगे कि हमें हमारे जोन के आसपास, ये जोन के आसपास मिल जाए तभी हम इसमें एंट्री लेंगे। जो जोन होगा वो आपका होगा 900 से लेकर 880 के बीच में। अगर ये जोन में आपको कोई भी बुलिश कैंडलस्टिक पैटर्न मिलते हैं तो आप अपना क्या है कि 880 के नीचे स्टॉप लॉस लेके आगे कंटिन्यू कर सकते हो। तो जो हमारा रामको सीमेंट है बहुत ही अच्छा सेटअप बना है, मतलब ऑल टाइम हाई ब्रेकआउट हो चुका है, एक अच्छा रजिस्टेंस था जो वो ब्रेकआउट हो चुका है। तो अभी नॉर्मल सी बात है कि हम अपसाइड के लिए देख सकते हैं, लेकिन हम वेट करेंगे कि वो हमारे जोन के आसपास आए, वहाँ कोई कैंडलस्टिक पैटर्न बनाए, बाद में ही हम इसमें एंट्री लेंगे। तो ये थे स्टॉक हमारे जो next week के लिए हम लेके जा रहे हैं। सभी स्टॉक बाइंग के लिए, एक भी स्टॉक सेलिंग के लिए नहीं है। और दोस्तों जो सभी वीडियो में मैं बोलता हूँ, इस वीडियो में भी बोलूँगा कि यहाँ एक एनालिसिस शेयर की जा रही है। अगर आपको इसमें कुछ आइडिया लगता है तभी आप इसमें अपने रिस्क एंड मनी मैनेजमेंट के हिसाब से एंट्री लीजिएगा। अगर आपको कुछ आइडिया नहीं लगता तो कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। और दोस्तों ये वीडियो आपको कहीं से भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ यार लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब कर देना। आप लाइक कमेंट करोगे तभी तो हमें मोटिवेशन मिलेगा और ऐसे वीडियो आगे लेके आएंगे। सो प्लीज़ यार लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब कर देना। चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा, गुड बाय, जय हिंद।